जी नमस्कार दोस्तों, Gyanalay में आपका स्वागत है। और अभी EMRS की जो सोलह तारीख और सत्रह तारीख को चार पोस्ट के लिए एग्जामिनेशन हो चुके हैं, प्रिंसिपल, पीजीटी, हॉस्टल वार्डन और जेएसए के लिए। तेईस तारीख और चौबीस तारीख को बाकी और जो हमारे चार पोस्ट बच रहे हैं उसकी एग्जामिनेशन होने वाले हैं। लेकिन एक जो बहुत बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि इतने ज़्यादा विवादित प्रश्न क्यों पूछे गए हैं और एक आपत्ति को लेके क्या है। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं, सारे जितने भी पोस्ट के लिए हुए हैं, सब में जो है ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ऐसे आंसर दिए गए हैं जिनमें विवाद उत्पन्न हो रहा है। किसी में एक से ज़्यादा सही हो रहे हैं और किसी में जो है सही ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो इन सारी चीज़ों को आज गहनता से चर्चा करेंगे कि जो ये क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चंस है, इस क्वेश्चंस पे क्या होगा, डिलीट किए जाएंगे या एक से अधिक जो सही हैं जिसमें दो ऑप्शन सही हो रहे हैं उनमें क्या होगा, जिनका क्वालिफाइंग है अगर उससे उससे प्रभावित हो रहे हैं तो उनके लिए क्या है, अगर आपत्ति प्रकट करनी है, जब आंसर की अभी तो नहीं आया है, जब आंसर की इनका आ जाएगा तो आपत्ति के लिए क्या प्रक्रिया है। सबसे बड़ी बात तो है, पहले जब हम लोगों ने देखा था कि EMRS की जो फीस थी, एप्लीकेशन की फ़ीस थी, वो बहुत ज़्यादा थी। डेढ़ सौ रुपये की जो फॉर्म होता उसको डेढ़ हज़ार रुपये में बेचे गए, एक हज़ार रुपये का फॉर्म को एक हज़ार रुपये में बेचा गया, सौ रुपये का फॉर्म एक हज़ार में बेचा गया। फीस काफ़ी ली गई है इसमें, जनरल से ली गई, बाकी जो जो लोग भी थे उनसे पंद्रह सौ और एक हज़ार रुपये फीस लिए गए विभिन्न पोस्ट के लिए। अब आंसर की जब इनका जारी होगा तो इसमें आप लोग देखेंगे यहाँ पे जो लिखा हुआ कि displayed of scan copy of OMR and answer sheet and answer key. इसके लिए क्या होगा कि आप अगर जब चैलेंज करोगे, answer key are likely to be displayed for two to three day to provide the opportunity to the candidates challenge the answer with non refundable non refundable prescribe fee of thousand per question as a processing fees. सीधा सीधा लिखे हैं कि एक क्वेश्चन के लिए आपको एक हज़ार रुपया जो है देना पड़ेगा अगर आप किसी क्वेश्चन को चैलेंज करते हो, जो भी इनकी आंसर की आएगी उसके अकॉर्डिंग। और अगर आप लोग देखेंगे, अगर आप लोगों ने चारों के पेपर देख लिए होंगे, प्रिंसिपल के पेपर आपने देख लिए, पीजीटी के आपने पेपर देख लिए, हॉस्टल वार्डन के पेपर देख लिए, जेएसए के पेपर देख लिए, तो सभी में लगभग आठ से दस क्वेश्चंस ऐसे आ रहे हैं, आठ से दस क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनको हम विवादित मान सकते हैं, जिनमें एक से ज़्यादा ऑप्शन सही हैं या जिनमें जो है कोई ऑप्शन सही नहीं मिल रहा है। खासकर इंग्लिश में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं जिनमें जो है आधे कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि इसमें ये सही होगा, आधे स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि दूसरा सही होगा। इस तरह के जब भी क्वेश्चंस आते हैं तो समझ जाइए कि वो विवाद है। फिफ्टी परसेंट अगर लोग ये कह रहे हैं कि ये चीज़ इसमें दो क्वेश्चन सही है, दो ऑप्शन सही है, तो जाहिर सी बात है उनको जो है रेज करना पड़ेगा। उनको जब आंसर ऑफिशियल की आएगी तो उसमें उनके लिए जो है आपत्ति जो है करनी पड़ेगी। लेकिन जो चीज़ यहाँ पे की गई, हज़ार रुपया पर क्वेश्चन के लिए प्रोसेसिंग फ़ी, इतना ज़्यादा फीस लेना, समझ से बाहर है, वो भी नॉन रिफंडेबल। अरे भाई, जिन्होंने सही जिन्होंने जिन्होंने जो है चैलेंज किया उसको तो ये रिफंड रिफंड कर सकते थे, या इसको जो है ये सौ रुपया पर क्वेश्चन कर सकते थे, हज़ार रुपया किया गया है। और जानबूझ के, हमें तो लगता है कि जानबूझ के इतने ज़्यादा विवादित क्वेश्चंस दिए गए हैं। इसमें बहुत भारी संख्या में स्टूडेंट्स प्रभावित होंगे जो बहुत कुछ अच्छा करके आए हैं, लेकिन जिनका इंग्लिश में इसी पे अटका हुआ कि यार ए सही होगा कि बी सही होगा। एक क्वेश्चन चार नंबर तो लाने ही लाने ना जो क्वालिफाइंग अगर पीजीटी वालों को, तो उनमें जांच पूरी सब उनका सब कुछ फंसा पड़ा हुआ। इसी तरह बहुत सारे चीज़ हैं, लगभग पाँच से छः क्वेश्चंस का इसमें फ़र्क पड़ेगा। मार मार्किंग जब फाइनल मेरिट लिस्ट आएगी तो उससे बच्चे प्रभावित होंगे। अभी तक ये क्लियर नहीं है कि दो ऑप्शन अगर सही हो रहे हैं तो उस तरह के क्वेश्चंस को ये EMRS वाले या सीबीएसई वाले जिन्होंने कराया वो क्या करेंगे, इसको बराबर बराबर दोनों में बांट देंगे या पूरा क्वेश्चन डिलीट करके सबको एक एक अंक दे देंगे या फिर पूरा हटा ही देंगे, किसी को कुछ नहीं देंगे। ये क्लियर नहीं है, एक दुविधा की स्थिति जानबूझ के उत्पन्न की गई है। और इतने ज़्यादा जो नंबर है जो ये क्वेश्चन के लिए हज़ार रुपये लिए जा रहे हैं, ये भी न्यायोचित नहीं है स्टूडेंट के साथ। इन्हें एक ईमेल के माध्यम से या किसी भी कोई भी आपत्ति हो, भाई आपत्ति होगी तो ये ईमेल मंगवा लेते, कुछ भी करवा लेते, लेकिन पर क्वेश्चंस के लिए, पर आपत्ति के लिए आपको हज़ार रुपये देने ही देने पड़ेंगे, यही सच्चाई है। फिलहाल जो बाकी अपने तेईस और चौबीस को बच रहे हैं, जो एग्जामिनेशन शेष हैं, टीजीटी के शेष हैं, और बाकी जो बच रहा है लैब अटेंडेंट का बच रहा है, अकाउंटेंट का बच रहा है, वो लोग जो है तो ये जो चार क्वेश्चंस हुए हैं, चारों के जो पोस्ट के लिए एग्जामिनेशन हुए उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देख लें, समझ लें, क्योंकि अभी तक देखा गया है कि लगभग मिलते जुलते क्वेश्चंस आए हैं चारों के चारों में। हिंदी में जो भी चीज़ आई है लगभग सेम टाइप का पैटर्न एकदम सेम है। अगर इसमें इन्होंने जो है पूछ लिया एक पर्यायवाची तो दूसरे वाले में उसी से रिलेटेड दूसरा पर्यायवाची पूछा गया। इसी तरह इंग्लिश में भी दिया गया है, इंग्लिश में जो है अगर एक्टिव पैसिव वॉइस पहला दिया गया तो सब में वो सेम चल रहा है, तो आपको उससे मदद मिलेगी अगर जो लोगों का शेष रह रहा है।